पत्थर के आंखों से कभी आंसू नहीं आता। वाकई आप कौन हो आप खुद जानते हो। आपके आंखों से आंसू बहने चाहिए। अगर आपके आंखों से आंसू नहीं बहते तो आप स्वस्थ नहीं हो। एक स्वस्थ इंसान के आंखों से कभी ना कभी आंसू आते। सहानुभूति के आंसू रोने वाला कभी भी ईमानदार नहीं हो सकता। और आजकल दुनिया दिखावे की हो गई, रुदाली बुलाने की जरूरत नहीं, खुद रुदाली हो गई, लेकिन उस आनंद के पीछे कोई पागल नहीं। क्यों? सुख का बोलबाला है, तो हर कोई सुख के पीछे, आयुष आराम के पीछे, मनोरंजन के पीछे भागा। जब तक प्रेम, आनंद और परमानंद के आंसू आपके आंखों से आपके गालों पर टपकते नहीं है, तब तक आपने जीवन का असली मजा चखा ही नहीं है। जब आप असली फल खाकर इतना उत्साहित हो रहे तो असली आनंद होने के बाद आप कितना आप उसको महसूस करोगे। इस दुनिया में कुछ भी बेहतर नहीं होता, हर चीज बेहतर है अगर आप पूरे होश हवास खोकर करें। आप इस खाने के पीछे पागल है, आप इस शारीरिक भोगों के पीछे पागल है। आज लोग पैसे के पीछे, सत्ता के पीछे, सब तरफ लोग पागल हैं। प्रॉपर्टी जमा करने के लिए, नाम रोशन करने के लिए। सबसे बड़ा पागल तो पागलपन तो पैसा और सेक्स, ये दोनों का है। ये क्यों है? क्योंकि इसमें कुछ सुख मिलता है, कुछ समाधान मिलता है शायद, लेकिन वो झूठा है। अगर असली आनंद आपको अगर पाना है तो आप जरा अंदर मुड़ो। आप आनंद के सागर हो, लेकिन आप ढूंढ कहाँ रहे हो? कस्तूरी मृग की तरह बाहर ढूंढ रहे हो। आप एक बार तो अंदर मुड़ो, अंधेरा दिखेगा, थोड़ा शांत हो जाओ, ध्यान में डूब जाओ, अपेक्षा छोड़ दो, सेवा करो, जिस चीज में जी रहे हो उस चीज में डूब जाओ, अपने आप आनंदित हो जाओ। और जिस दिन आपको आनंद का पता चले, जिस दिन आपको परमानंद का पता चले, उस दिन से आप इस छोटे-छोटे सुखों के पीछे नहीं भागो। जंगलों में इस पत्थरों के और इस सब एक कृत्रिम दुनिया से बाहर निकलकर आप थोड़ा प्रकृति के सानिध्य में चले जाने तो आपको प्रकृति का आनंद मिले। दोस्तों, आपने कभी सुना होगा, एक कहावत हमेशा कही जाती है, जब कोई धोखा देता है ना तो उससे कहा जाता है, क्यों मगरमच्छ के आंसू आंसू रो रहा है? हे मगरमच्छ के आंसू क्या बात क्या है? आपने मग-, मगरमच्छ को देखा है? कभी देखा है? वो क्या करता है? पास आने वाले हर जीव को शिकार बनाता है। वो आपके पास आएगा और रोएगा कि मेरी सहायता करो, मेरे पीठ पे कांटा चुभ चुका है, वो निकालो। और जैसे आप पास आओगे आपको अपनी जबड़े में जकड़ लेगा, आपका शिकार बना देगा। मतलब उसके जो आंसू होते हैं वो कैसे हैं? झूठे हैं, मक्कार हैं। इसीलिए जो विश्वासघात करने के लिए, दूसरों को फंसाने के लिए जो सहानुभूति दिखाता है, रोता है, बिलखता है, उसे मगरमच्छ के आंसू कहते हैं। आंसू तो हमारे आते हैं, आपको पता है, विज्ञान ऐसे कहता है, अगर आप माइक्रोस्कोप के नीचे आपके प्रेम से आने वाले आंसू, आपके साधारण से आंसू और खुशी के आंसू, दुख के आंसू, सबको अगर आप उसको देखोगे तो उसका स्ट्रक्चर बनता है। अगर आपके जो आंसू हैं वो अगर साधारण है तो साधारण स्ट्रक्चर बनता है, डिजाइन। अगर वो खुशी के हैं तो सुंदर फूलों जैसे डिजाइन बनते हैं। अगर वो दुख के हैं तो टेढ़े मेढ़े विकृत उसके डिजाइन बनते, टूटे टूटे से। आंसू आंसू नहीं है, उसमें फर्क है। आजकल तो इतनी नौबत आ गई कि सामने वाले के आंखों में कौन से आंसू है वो उसको पूछने पड़ते कौन से आंसू है। तो आंसू सिर्फ आंसू नहीं है, वो आपकी भावनाओं को प्रदर्शित करते। तो आपके आंखों से आंसू बहने चाहिए। अगर आपके आंखों से आंसू नहीं बहते तो आप स्वस्थ नहीं हो। एक स्वस्थ इंसान के आंखों से कभी ना कभी आंसू आते, पत्थर के आंखों से कभी आंसू नहीं आते। वाकई आप कौन हो आप खुद जानते हो। बहुत सारे लोग हैं, ज्यादातर लोग ऐसे हैं जो अपनी सहानुभूति के लिए आंसू निकालते, अपनी गलतियों को छिपाने के लिए आंसू निकालते, अपनी गलतियों को ढकने के लिए आंसू का इस्तेमाल करते। क्या ऐसा नहीं है? नहीं है। जब सामने से अपनी चोरी पकड़ जाती है या अपनी गलतियां पकड़ जाती है तो तुरंत अपने आंखों में आंसू आ जाते। क्यों? मुझ पे दया करो, मुझे माफ कर दो। आंसू के सहारे हम ये बोलने की कोशिश करते हैं, मैं तो अभी खत्म हो गया, मैं तो रो दिया, मतलब मैं तो शरण आ गया। लेकिन वो मगरमच्छ के आंसू होते हैं, हाँ, मक्कार आंसू होते हो, क्योंकि जब वक्त मिलेगा वापस वो तन जाएगा और पिछले वक्त जो हुआ उसका बदला लेगा। सहानुभूति के आंसू रोने वाला कभी भी ईमानदार नहीं हो सकता है हमेशा।
जो लोगों के सामने रोता है वो ईमानदार होता ही नहीं। गलतियों के बारे में बोल रहा हूं। जब गलती होती है ना तो जो सामने लोगों के रोता है, जब असली में दुख होता है, दुख जो जाहिर करता है, समझ लीजिए कोई गुजर गया, कुछ हो गया, कुछ नुकसान हो गया, कुछ भी हो गया, तो उसका जो दर्द है उसके आंसू जो सामने प्रदर्शित करता है और रोना धोना बड़ा हंगामा मचाता है, उसके अंदर कोई प्रेम नहीं। वो आंसू ही इसलिए निकालता है, वो प्रदर्शन ही इसलिए करता है, इतना उछलता कूदता इसलिए है कि सामने वाले जाने कि इसका कितना प्रेम था। देखने वाले भी झूठे और दिखाने वाला भी झूठा। फिर आप बोलेंगे असली दुख जब होता है तो आंसू कब आते? जब अकेले हो जाते ना, तब जो आंसू आते वो सच्ची में दुख के होते हैं, वो ईमानदार होते। अकेले में जब आंसू बहते हैं तो वो ज्यादातर ईमानदारी के आंसू होते, पूरा कंट्रोल करके रखते हैं, अकेले में आकर खोल देते। नहीं तो कोई राजस्थान में आपको मालूम है रुदाली देखा होगा आपने। रुदाली में क्या दिखाया है कि जब आपके घर में कोई गुजर जाता है तो खास मातम मनाने वाले कुछ औरतों को बुलाया जाता है और वो जोर जोर से चिल्लाती है, रोती है उस शव के पास, आपके लिए रोती, जैसे मंदिर में पुजारी आपके लिए पूजा करता है वैसे वो आपके लिए रोती वहां पैसा लेकर रोती। तो बैंड बाजा बजाने वाले पैसा लेकर बजाते, वो भी बजाते, फिर पैसे लेकर रुलाते, कोई फर्क नहीं। तो इस दिखावे का रोना धोना, दिखावे के आंसू कौड़ी के दाम के नहीं। और आजकल दुनिया दिखावे की हो गई, रुदाली बुलाने की जरूरत नहीं, खुद रुदाली हो गई। हाँ? आपने जब कोई गुजर जाता है तो गांव में देखा होगा ना कैसे चिल्लाते, अभी उसकी नकल करने की जरूरत नहीं, शायद आपको याद आ रहा होगा। हाँ? कैसे चिल्लाते बड़े बड़े आवाज से, हाँ? वो सूर भी ऐसे लगाते। दोस्तों ये मजाक की बात नहीं, इससे हम पाखंडी हो गए। तो हमें इस पाखंड से जो असलियत है जीवन की उसका पता ही नहीं। हमने नकली खाना खा खा कर, नकली चीजें खाकर असली चीजों का हमें पता ही नहीं। इस साल आपने देखा होगा जब एसिटी वैदिक के आम आए, जब वो आम खाए लोगों ने, तो पिछले पंद्रह बीस साल से जो आम खा रहे थे उसको भूल गए। वो बोले ये कुछ और ही है। कल की ही बात, हम बुल्ढाना डिस्ट्रिक्ट के चिखली गांव में गए थे। वहां के जो अफसर थे उनको हमने टेस्ट के लिए सबको एक आम काट कर दिया वैदिक का।
आपको बिलीव नहीं होगा, एक अफसर ने उसमें से आधा आम खुद खा लिया, बाकी लोग उसको ताना दे रहे थे, फिर भी उसने खा लिया बेशर्म होकर, और सबसे बड़ा अफसर था। बात उस अफसर की गलती की, लोभ की नहीं है, उसको पहली दफा इतना अच्छा आम मिला, वो क्या करे। असली चीज जब मिलती है ना तो ये शरीर उसको पाने के लिए झटपटाता है। हमें पता ही नहीं है असली चीज हमने कब खाई। थोड़ा याद तो कीजिए, जब हम छोटे थे, रात में जब रोटी बच जाती थी, शायद माँ एक दो ज़्यादा ही करती थी, तो वो सूख जाती थी, बासी बन जाती थी। सुबह जब वो बासी रोटी जब हम पकाते थे, गर्म करते थे तवे पर, तो उसके बाद में जब उसको मसल कर चाय में खाते थे ना, वाह क्या स्वाद था। हम्म? ना शक्कर की जरूरत, ना तूप की जरूरत, ना किसी घी की, कुछ, कुछ भी जरूरत नहीं वहां। इतनी मीठी लगती थी पता ही नहीं। दूध में अगर खाएं तो भी शक्कर की जरूरत नहीं, इतनी मीठी लगती थी। आज ताजी रोटी घी के साथ खाओ भी उतना टेस्ट नहीं आता। कैसे कहते हैं, पहले टमाटर में तेरह तत्व हुआ करते थे, अभी सिर्फ पाँच छः बज गए। ऐसे हर खाद्यान्न के बात बारे में हो गए। तो असली चीज़ है नहीं, तो जीवन का असली रूप हमने कभी अनुभव किया ही नहीं। तो sadguru हमें यही कह रहे हैं, जब तक प्रेम, आनंद और परमानंद के आंसू आपके आंखों से आपके गालों पर टपकते नहीं है, तब तक आपने जीवन का असली मजा चखा ही नहीं है। जब आप असली फल खाकर इतना उत्साहित हो रहे, तो असली आनंद होने के बाद आप कितना आप उसको महसूस करोगे खुद को। लेकिन उस आनंद के पीछे कोई पागल नहीं। क्यों? सुख का बोलबाला है, तो हर कोई सुख के पीछे, आयुष आराम के पीछे, मनोरंजन के पीछे भाग रहा है। कल मैंने एक लड़की का भजन सुना, ऐसी लागी लगन, तो वो अनूप जलोटा उस प्रोग्राम में थे हाजिर, शायद इंडियन आइडल पे था वो प्रोग्राम। उसने वो जो भजन गाया ये तो खुद अनूप जलोटा, जिन्होंने इस भजन को पूरे विश्व में फैला दिया, देश में नहीं विश्व में फैला दिया, उनके भजन अगर शुरू हो गए तो सड़कें थम जाती थी, इतना जबरदस्त उनका प्रभाव था। वो खुद खड़े हो गए। दूसरे सुर के बेताज बादशाह तलत अजीज, वो दोनों साथ में थे, वो दोनों खड़े हो गए और खुद अनूप जलोटा बोले, सब उनकी प्रशंसा कर रहे थे, बहुत बढ़िया गाया, बहुत बढ़िया गाया। उन्होंने बोला रुको, मुझे एक बात कहनी है। सब शांत हो गए। तो उन्होंने बोला, जो उस गीत के जन्मदाता थे, उन्होंने बोला, इसने ऐसा गाया, मुझसे भी बेहतर गाया। इससे बड़ा सर्टिफिकेट, इससे बड़ी तोहफा और क्या चाहिए? तो उन्होंने एक बात कही, इसने टेक्निक को नहीं पकड़ा, तंत्र ज्ञान को नहीं पकड़ा, इसने भाव को पकड़ा और अपनी प्रकृति से गाया तो और बेहतर हो गया। इस दुनिया में कुछ भी बेहतर नहीं होता, हर चीज बेहतर है अगर आप पूरे होश आवास खोकर करें तो। वैसे जीवन में आप सोचिए उसको कितना आनंद हुआ होगा, तो आपने उस आनंद का अनुभव ही नहीं किया है। sadguru क्या कह रहे, आप इस खाने के पीछे पागल है, आप इस शारीरिक भोगों के पीछे पागल है। आज लोग पैसे के पीछे, सत्ता के पीछे, सब तरफ लोग पागल है। प्रॉपर्टी जमा करने के लिए, नाम रोशन करने के लिए। सबसे बड़ा पागल तो पागलपन तो पैसा और सेक्स, ये दोनों का है। ये क्यों है? क्योंकि इसमें कुछ सुख मिलता है, कुछ समाधान मिलता है शायद, लेकिन वो झूठा है। अगर असली आनंद आपको अगर पाना है तो आप जरा अंदर मुड़ो। आप आनंद के सागर हो, लेकिन आप ढूंढ कहाँ रहे हो? कस्तूरी मृग की तरह बाहर ढूंढ रहे हो। आप एक बार तो अंदर मुड़ो, अंधेरा दिखेगा, बहुत सालों से देखा ही नहीं। थोड़े शांत हो जाओ, ध्यान में डूब जाओ, अपेक्षाएं छोड़ दो, सेवा करो, जिस चीज में जी रहे हो उस चीज में डूब जाओ, अपने आप आनंदित हो जाओगे। और जिस दिन आपको आनंद का पता चले, जिस दिन आपको परमानंद का पता चले, उस दिन से आप इस छोटे-छोटे सुखों के पीछे नहीं भागोगे। इसलिए साधु संतों के आगे ढेर सारी संपत्ति रखो, उसके सामने कितनी अप्सराएं रखो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। हम लगते नहीं वो वैराग्य है, वैराग्य वगैरह नहीं है, उनको उससे बढ़िया कुछ मिला है। हम जिससे पीछे पागल हैं, ये जो कागज की गड्डियां हैं, ये जो लोहे के सिक्के हैं, इनके पीछे हम पागल इसलिए है कि हमें असली जीवन के सिक्के मालूम नहीं। अभी देखिए, हम शारीरिक तौर पर प्रेम में कितने अटके होते हैं। शरीर पर प्रेम करते, भावनाओं पर प्रेम करते, स्वभाव पर प्रेम करते करते ना। लेकिन जब आप इस प्रकृति से प्रेम करते हैं ना, तो वो प्रेम ही कुछ और होता है। आपको पता है, चाहे दो प्रेमी हो, अगर वो प्रकृति में चले गए, सुंदर सुंदर वादियां, झरने, वहां अगर चले गए तो वो एक दूसरे को भी भूल जाते, वो प्रकृति में खो जाते। ये सही नहीं है क्या? ऐसा नहीं है? मतलब इन दोनों के प्रेम से भी बड़ा प्रेम है। कौन सा? तो एक बार तो प्रकृति के प्रेम में गिरो। सीमेंट की इस जंगलों में, इस पत्थरों के और इस सब एक कृत्रिम दुनिया से बाहर निकलकर आप थोड़ा प्रकृति के सानिध्य में चले जाना तो आपको प्रकृति का आनंद मिलेगा। बारिश में भीगना, झरने के नीचे खड़े होना, थोड़ा तो आनंद लेना, किसी पेड़ को गले लगाना, अपनी बाहों में लेना, तो फिर आपको धीरे धीरे समझ में आएगा कि असली प्रेम क्या है। यह तो हमें थोड़ी सी झलक मिलती है, जहां हम प्रेम कर रहे हैं वो तो झलक है छोटी सी, उसका बड़ा रूप आपको प्रकृति के सामने मिले। जो असली जीवन है उसका मजा चखने की कोशिश करना, तो ये हल्की चीज़ें हाथ से अपने आप गिर जाएंगी। तो यही कोशिश कर रहे हैं आज यहाँ रहकर हम इस आनंद का अनुभव कर सकते हैं। कैसे? जब आप किसी अनजाने व्यक्ति को मदद करते हैं और उसका दुख दर्द नष्ट होकर उसके चेहरे पर आनंद आ जाता है, उस वक्त आपको कितना कितना अच्छा महसूस होता है। इससे क्या पता चलता है? क्या पता चलता है? हम निस्वार्थ भाव से कुछ भी करते हैं ना और उससे किसी का लाभ होता है तो हमें आनंद होता है। बस करते हैं और उसी में डूब जाते हैं तो परमानंद होता है। लेकिन हमें सिखाया गया है अगर कुछ ना मिले तो करो मत, फोकट में किसी की सेवा नहीं करना, हाँ, हिसाब किताब रखना। न जाने कितने लोगों ने हिसाब किताब रखे, उनके खाते वही आज भी पड़ी है, सड़ रही है। तो हिसाब की दुनिया से बाहर आना और थोड़ा बेहिसाब जब जीना, इस बेहिसाब जीने से आपको कुछ आनंद मिलेगा। और जब आनंद आएगा आपको तो आपके आंखों से जो आनंद के आंसू बहेंगे, प्रेम के आंसू बहेंगे, वो जब आपके गाल के ऊपर से बहेंगे, निकलेंगे, तो आप असली में जीवन का कुछ मज़ा चखेंगे। नहीं तो ये पैसे का क्या मज़ा चखना है, ये पद का, सत्ता का, ये ये सांसारिक तौर पे जो शारीरिक तौर पर हम जो प्रेम का मज़ा चखते हैं उससे तो कई गुना और इस प्रकृति का मज़ा है। आप वो ले लो, वो चखो और अपने जीवन को और सुंदर बनाओ। छोटा बच्चा होता है ना, छोटा बच्चा, छोटा बच्चा जब खिलौने के साथ खेलता है, हम उसके ऊपर क्या करते हैं? हंसते। हमें मालूम है तो वो क्या है, अगर समझो बाइक के साथ खेल रहा है, कार के साथ खेल रहा है या एरोप्लेन के साथ खेल रहा है, तो हम उसके ऊपर क्या करते हैं? हंसते, मन ही मन में हंसते, क्या बच्चे गुड्डा गुड्डी के साथ खेलते, दोनों की शादी लगाते, बराबर। क्यों? क्योंकि आपको पता है असली में एरोप्लेन कैसे चलता है हवा, असल में कार में बैठने का आनंद क्या होता है।
लेकिन उसके लिए तो वही असली है ना, है कि नहीं? यही बात है। साधु संतों के सामने हम बच्चे ही, और हम जो जिसको जिसको आनंद समझते हैं, सुख समझते हैं, वो बचकाने खेल है हमें, और वो हमें जगाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमें उनसे तकलीफ होती। मेरी क्या उम्र है क्या अभी ये सब समझने की मेरी उम्र है? मेरे तो खेलने कूदने की उम्र है। हाँ, ऐसे ही सोचने हमें बांध के रख। अगर हम हमें समझ में आ जाए कि साधु संतों के सामने हम भी बच्चे हैं, हम अज्ञानी हैं, अपने आप हमें मार्ग मिलेगा असली प्रेम का, आनंद का और परमानंद। तो गुरु के बिना हमें वो मार्ग मिलना असंभव। अपने आप मार्ग मिले वो तो अलौकिक सौभाग्य है और लाखों करोड़ों में किसी का होता है। भगवान बुद्ध हर कोई नहीं बन, भगवान श्री कृष्ण हर कोई नहीं होता। हमें मार्ग दिखाने वाला चाहिए। अगर हम उसे ढूंढेंगे और उस मार्ग पर चलेंगे तो हमें भी जीवन के असली मजे का अनुभव होगा। धन्यवाद।